हेलो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, कैसे हो आप लोग। तो भाई साहब अपकमिंग कार्स 2024 के जितनी भी अपकमिंग कार्स हैं उन सब की छुट्टी करने के लिए टोयोटा अपनी एक एसयूवी, मिडिल क्लास एसयूवी, सबसे कम कीमत की मिडिल क्लास फैमिली के लिए लॉन्च करने वाला है। टोयोटा की राइज सिक्स सीटर कार होने वाली है, 2024 में लॉन्च होगी। आपको कैसी लग रही है भाई साहब वीडियो में ये राइज देखने की में, और मुझे भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, मुझे तो पर्सनली बहुत ज़्यादा अच्छी लगी। इस वीडियो में इस कार के बारे में सारी चीज़ें बताएंगे, बहुत ही अच्छे फीचर्स और बहुत अच्छे लुक्स के साथ ये वाली टोयोटा राइज बहुत ज़्यादा कम कीमत में लॉन्च हो रही है। तो भाई साहब वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है आकाश और आपका हमारे चैनल पर बहुत ज़्यादा स्वागत है। तो भाई साहब आपको कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताना। अभी जल्दी में टोयोटा की राइज को टेस्टिंग के दौरान देखा गया था, बहुत अच्छे फीचर्स इसके बताए गए हैं, बहुत अच्छे लुक्स के साथ ये वाली कार सिक्स सीटर एसयूवी कार आपको लॉन्च देखने के लिए मिलेगी। लुक्स और डिज़ाइनिंग की बात की जाए तो भाई साहब टोयोटा राइज में एसयूवी कार में आपको बहुत बड़े साइज़ के टेल लाइट देखने के लिए मिल जाते हैं। एलईडी हेडलैम्प्स के साथ सेवन सेवनटीन इंचेस के आपको अलॉय व्हील देखने के लिए मिल जाएंगे और एट इंचेस की टच। जानकारी के लिए बता दूं भाई साहब जो टोयोटा की गाड़ियां हैं वो सेफ्टी फीचर्स में सबसे ही ज़्यादा आगे हैं और टोयोटा की ये वाली जो कार आने वाली है तो ये सारी अपकमिंग कार्स को पीछे छोड़ने वाली हैं। वहीं अगर हम टोयोटा की एसयूवी रेजर रेज की बात की जाए तो इसमें जो इंजन की मिलने वाला है आप, वहीं इस कार में आपको 1.0 लीटर का वन के वेट वाला इंजन देखने के लिए मिल जाएगा, जो 6000 आरपीएम पे 98 बीएचपी की पावर आपको निकाल, 4000 आरपीएम पे आपको 148 एनएम का न्यूट्रल मीटर का टॉर्क आपको देखने के लिए मिल जाएगा इस कार। भाई साहब इस सेगमेंट की पहली गाड़ी होने वाली है। तो टोयोटा की जो रेज है ये, इसके अगर इंटीरियर की बात की जाए तो इसमें आपको पूरा का पूरा एलईडी डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है। सेवन इंचेस का आपको टीएफटी देखने के लिए मिल जाएगा, जो एंड्रॉयड एप्पल कार प्ले से लैस होगा। वहीं सेफ्टी की बात की जाए तो सेफ्टी की खासी चीज़ें देखी गई हैं और बहुत ज़्यादा खासियत रखी गई है सेफ्टी के बारे में। टोयोटा की जो ये रेज एसयूवी लॉन्च होने वाली है, इसके प्राइसिंग के बारे में आपको बता देता हूँ। मिडिल क्लास के लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहने वाले इसकी प्राइसिंग। हम टोयोटा रेज की लॉन्चिंग की बात करें तो भाई साहब ये आपको फरवरी तक देखने के लिए मिल सकती है। फरवरी तक टोयोटा इसको लॉन्च कर सकती है और आगे मैं कंफर्म तो नहीं बता पाऊँगा, बट अगर हम बात करें इसकी कीमत की तो टोयोटा की जो ये रेज है, जो मैंने आपको अभी पहले ही बता दिया था, ये मिडिल क्लास फैमिली के बहुत ज़्यादा बढ़िया और बहुत अच्छे सुटेबल प्राइस के साथ लॉन्च की जाएगी। तो साढ़े तीन लाख रुपये से तीन लाख पचास शुरू होकर ये पाँच लाख पचास हज़ार रुपये तक इसकी कीमत जा सकती है। लुक्स आपको इस कार के बहुत ज़्यादा अच्छे लगे होंगे देखने में, जैसे कि मुझे भी अच्छे लगे हैं। इस कार में जो सेफ्टी फीचर्स मिलने वाले हैं वो मैंने आपको बता दिए हैं। सेफ्टी के अमाउंट बहुत ज़्यादा ख्याल रखा गया है। आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगी होगी तो जाके अभी इसे बुक करा दीजिए। और मेरी वीडियो पर अगर आप नए हैं, चैनल पर नए हैं तो भाई साहब सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को, लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना और थोड़ा सा सपोर्ट दिखाना, आगे बढ़ाना चैनल को। और मैं ऐसी इंटरेस्टिंग टाइप की वीडियो मैं आगे भी आपके लिए लाता रहूँगा। Thanks for.